नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महतोपून जानकारियों को ले करके जिहां दोस्तों आज हम बात करेंगे कच्चा केला दिखने में जितना अच्छा होता है उतना ही खाने में भी दोस्तों जिहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कच्चे केले के बारे में ज्यादा तर इसका इस्तेमाल सबजी और स्नेक्स के लिए किया जाता है दोस्तों केला कच्चा हो या पका सेहत के लिए बोहत ही फायदे मंद होता है दोस्तों इसमें मौझूद बोहत सारे विटामिन, मिनरल्स, फाइबर, बलर्ड शूगर कंट्रोल करने के साथ ही कोलेस्ट रेजिस्टेंट स्टार्च एक अलग प्रकार का स्टार्च होता है दोस्तों जो शरीर के लिए एक जरूरी तत्व है यह शरीर की कई प्रकार की आंतरिक क्रियाओं को सुचारू रूप से संपन्न करने में अहम भूमी का निभाता है दोस्तों कच्चे केले में इसकी काफी मातरा पाई जाती है दोस्तों, रिसर्च में भी ये बात शामने आई है, भोजन में भी, उचित मातरा में, रेजिश्टेंट स्टार्च की मातरा डाइबिटीज, अपच और गैस, और दिल की बिमारियों के साथ है, कोलेश्टरोल लेवल को भी नियम्तरित करती है यह आपके हिल्थ के लिए बहुत ही जरूरी है दोस्तों इसके साथ ही यह फूट को जरूरी एनरजी में बदलता है जो वजन कम करने में भी कारगर होता है दोस्तों इसके अधर बेनिफिट्स दोस्तों विटामिन सी की उचित मातरा फाइवर की अच्छी मातरा पोटेशियम का खाजाना विटामिन बी सिक्स यह सारी चीज़े कच्चे के लिए में पाई जाती हैं कच्चे के लिए का भोजन में उपयोग कर शरीर के लिए जरूरी विटामिन सी की कमी को पूरा किया जा सकता है दोस्तों शरीर को स्वस्थ रखने में विटामिन सी बहुत ही महत्वण भूमी का निभाता है दोस्तों विटामिन सी एंटी ओक्सिडेंट के तौर पर काम करता है दोस्तों जो स्कीन इंफेक्शन से बचाने के साथ ही कई बिमारियों से भी लड़ने में सहायक होता है इसकी कमी से स्करवी, एनीमिया, मसूडों की समस्या और हार्ट से संबंधित कई बिमारियों का खत्रा बना रहता है फाइवर की अच्छी मात्रा जिहां दोस्तों कच्चे केले में फाइवर की परियाप्त मात्रा होती है एक कप उबले कच्छे केले में 3.6 ग्राम फाइवर पाया जाता है जो पाचन क्रिया को दुरूस्त रखने में मददगार है इसके साथ हैं ये डाइबिटेज और दिल की बिमारियों की संभावनाओं को भी कम करता है खाने में इसे शामिल करके जल्दी और आसानी से वजन कम किया जा सकता है दोस्तों शरीर को लगभगरो जाना 14 परतिशत तक फाइवर मिले तो पेड़ से संबंधित कई प्रकार की समस्याएं दूर रहती हैं दोस्तों केला खाने से परियाप्त मात्रा में फाइवर की पूरति हो जाती है दोस्तों पोटैशियम की खाजाना जिहां दोस्तों सभी हरी सबजियां पोटैशियम का खाजाना होती हैं कच्चा केला भी उनमें से ही एक है जादा तर लोग अपनी डेली डाइट में पोटेशियम की उतनी मात्रा नहीं ले पाते जितनी शरीर को जरूरत होती है दिन भर इसकी कमी को कुछ न कुछ खाकर भी पूरा कर पाना असंभव साही है इसके लिए जरूरी है कि पोटेशियम की भर पूर मात्रा वाले खादे पदार्थों का सिवन किया जाए दोस्तों केला खाकर इसकी कमी को पूरा किया जा सकता है इसकी परियाप्त मात्रा शरीर में फ्लूड और इलेक्ट्रो लाइट के बैलेंस को सही रखती है दोस्तों साथ ही मुसल्स नर्वस सिस्टम भी इस सबसे आसानी से घूल जाने वाला बीटामिन है दोस्तों तो कार्बो हाइट्रेट प्रोटीन और मेटाबलेजम के लिए जिम्मेदार केमिकल्स के बनाने के लिए बहुत ही जरूरी होता है दोस्तों मुटापे को कंट्रोल करने में भी कच्चा केला बहुत ही फायदेमंद हो दोस्तों तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि हम आज जो और शदी यानि की कच्चे के लिए को लेकर के आये थैं आप सभी के लिए यह आप सभी के लिए बेहद लाबकारी साबित होता है दोस्तों तो अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछे कोवर महत पूर्ण जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों